Friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपको the bishop candlestick drama करवाने जा रही हूँ, जिसे नॉर्मन मैकिनल ने लिखा है। इसमें उन्होंने हमें बिशप के करैक्टर के बारे में बताया है कि किस तरह उन्होंने एक कन्विक्ट को, जो कन्विक्ट है जिसने कुछ क्राइम किया है, उसे कैसे चेंज कर देते हैं, उसे कैसे अच्छा इंसान बना देते हैं अपने करेक्टर की खूबियों के साथ, अपने काइंड हार्टेड के साथ। इस इस प्ले में चार जो है करेक्टर्स हैं, जैसे बिशप, उनकी सिस्टर पर्सन, उनकी मेड मैरी और एक convict. The Bishop Candlestick is a deeply moving play. It deals with the problem of evil, sin, crime and reform. Some people feel that evil can be ended or crushed by the use of force, but it is wrong to think so. A criminal cannot be reformed by punishment. The only way through which we can reform a criminal is by love and forgiveness. ये एक डीपली मूविंग प्ले है। इसमें कुछ ईवल्स के बारे में बताया गया है और उसे कैसे रिफॉर्म किया गया, कैसे बदला गया, उसके बारे में भी बताया गया है। अब सम पीपल फील that, कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि evil can be ended, evil को ख़त्म किया जा सकता है, उसे क्रश्ड करके, उसे फोर्स के साथ ख़त्म किया जा सकता है, but it is wrong to think so. ऐसा सोचना गलत है। A criminal can not be reformed by punishment. एक क्रिमिनल को ठीक पनिशमेंट के साथ नहीं किया जा सकता। The only way through which we can reform a criminal is by love and forgiveness. अब अगर किसी क्रिमिनल को, किसी कन्विक्ट को ठीक करना है, उसे रिफॉर्म करना है, तो उसे प्यार से, उसे माफ़ करके भी ऐसा किया जा सकता है। The bishop is all alone in his room. He is the central character in the play. He is very noble person. The bishop heart is full of the milk of human kindness. When he is in the room, a convict enter his room. अब इसमें जो बिशप है उनके करैक्टर के बारे में बताया गया है कि वो सेंट्रल करैक्टर है इस प्ले के, वो काफ़ी नोबल पर्सन है, उनमें मानवता की जो खूबियां हैं उनमें कूट कूट कर भरी हुई हैं। ही जब वो रूम में थे तो एक कन्विक्ट उनके रूम में एंटर होता है। He has a long knife in his hand. He demands food and shelter at the point of the knife. <clears throat> The bishop is not disturbed at all. He get up and calls her sister Person. अब बिशप रूम में अकेले हैं, एक कन्विक्ट कन्विक्ट उनके रूम में आता है, उसके हाथ में लंबा सा चाकू है, वो डिमांड कर रहा है फूड और शेल्टर की, खाना मांग रहा है और रहने के लिए जगह मांग रहा है।
किसके? At the point of the knife उसके हाथ में नाइफ है। The bishop is not disturb at all bishop इस सबसे डिस्टर्ब नहीं होते। He gets up and call her sister Persome वे अपनी बहन को उठाते हैं और उन्हें ऐसा करने के लिए, खाना वगैरह लाने के लिए कहते हैं। She comes grumbling अब जो पर्सम उनकी सिस्टर है, वो काफ़ी गुस्से से आती है बोलते हुए। The convict is offered food and drink Persome then goes to her room वो उन्हें कन्विक्ट को फ़ूड और ड्रिंक देकर अपने कमरे में वापस चल जाती है। The convict tells the bishop that he was an honest and hard working man अब जो कन्विक्ट है, वो जब उसे फ़ूड मिलता है और शेल्टर मिलता है, कुछ ड्रिंक मिलती है तो वो बिशप से कहते हैं कि वो भी कभी ईमानदार थे हार्ड वर्किंग इंसान थे। Poverty led him to steal to buy food for his dying wife अब कहते हैं कि मैं कन्विक्ट कैसे बना, मैं अपराधी कैसे बना कि जो गरीबी थी उसके कारण मुझे अपनी बीमार मरती हुई पत्नी के लिए उन्हें जो खाना चुराना था पड़ा। अब उसकी वजह से वो ऐसा हो गए, नहीं तो पहले वो वो भी काफ़ी ऑनेस्ट थे हार्ड वर्किंग थे। He was imprisoned for ten years इसके कारण उन्हें दस साल की सज़ा हुई। He was beaten like a wild beast अब जब उन्हें सज़ा हुई तो उन्हें जेल में कैसा मारा जाता था? जैसे किसी जंगली जानवर को मारा जाता है। It crushed his soul इसने मेरी आत्मा को ही ख़त्म कर दिया, इसने मेरी आत्मा को ही ख़राब कर दिया, इसलिए मैं ऐसा हूँ। One day he ran away from prison अब उसने कहा कि एक दिन आ, मैं इस जेल से भाग गया, मुझे मौका मिला तो मैं जेल से भाग गया। The bishop speaks to the convict in a sweet manner लेकिन ये सब सुनकर भी बिशप ने कन्विक्ट के साथ काफ़ी अच्छे से बात की, काफ़ी स्वीट मैनर से उसके साथ बात की। He ask him to lie down and take rest अब बिशप ने उन्हें कहा कि तुम बैठ जाओ और सो जाओ, रेस्ट करो, तुम्हें किसी चीज़ की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। His eyes fall on the bishop silver candlestick अब जो कन्विक्ट था उसकी जो नज़र उसके बिशप के सिल्वर कैंडलस्टिक पर थी, वो उसे लेना चाहता था। He stamped to run away अब उसे लेना चाहता था। The convict run away with the candlestick Persome at once get up अब बिशप को तो ये सब कुछ पता था कि वो कैंडलस्टिक लेकर जा रहा है, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, उन्होंने कन्विक्ट को जाने दिया। लेकिन जैसे ही उनकी सिस्टर ने देखा तो वो एकदम से आ गई। She discover the theft she awakens the bishop bishop doesn't want to convict taken back in jail जैसे ही उनकी सिस्टर पर्सम ने अपने ब्रदर बिशप को बुलाया तो वो उन्होंने सोचा कि पुलिस को बुलाया जाए, लेकिन जो बिशप थे वो नहीं चाहते थे कि इनको वापस जेल में भेजा जाए, क्योंकि जेल में इनके साथ काफ़ी बुरा व्यवहार हुआ था और जो बिशप थे वो तो काफ़ी काइंड हार्टेड इंसान थे, वो तो ऐसा चाहते ही नहीं थे कि इन्हें दोबारा से जेल में जाना पड़े। In the mean time the convict is arrested by the police लेकिन उसी समय पुलिस आई और उन्होंने कन्विक्ट को अरेस्ट कर लिया। The bishop tells the police that that man is his friend the convict is released अब जब उस कन्विक्ट को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया तो बिशप को बुलाया गया और उनसे पूछा गया इस सब के बारे में तो बिशप ने कहा कि ये तो मेरा दोस्त है। इसलिए इस सब बातों को सुनकर पुलिस ने रिलीज़ कर दिया कन्विक्ट को। The goodness and charity of the bishop bring about an inner change in the convict अब जो बिशप की गुडनेस थी, जो इतने अच्छे थे, उनकी चैरिटी की जो उनकी, उनमें फीलिंग थी, इससे बिशप के जो अंदर की जो आत्मा थी वो एकदम से चेंज हो गई। He is now a changed man अब वो अच्छा इंसान बन गए। अब बिशप ने उन्हें समझाया कि तुम्हें अच्छा इंसान बनना होगा, तुम्हें दोबारा से हार्डवर्क करना होगा। इन सब बातों को सुनकर वो जो कन्विक्ट था वो टोटली चेंज हो गया। He is now a changed man thank you.